नमस्कार, मैं सुरेंद्र सिंह नागी, आप देख रहे हैं mahanews seven और आज हम यहाँ संविधान चौक पे खड़े हैं, जहाँ पे आप मेरे पीछे देख सकते हैं महाविकास आघाड़ी की ओर से यहाँ पे पूरा जो बदलापुर में जो घटना हुई है उसका यहाँ पे निषेध जताया जा रहा है और कहीं ना कहीं सरकार को जगाने का काम यहाँ पे किया जा रहा है। यहाँ पे जो विपक्ष नेता है विजय वडेट्टीवार जो है वो यहाँ पे मौजूद है और भी यहाँ पे पूरे आमदार मौजूद है, अभिजीत वंजारी जी भी मौजूद है, यहाँ पे अग्निहोत्री जी भी मौजूद है, गिरीश पांडव जी भी यहाँ मौजूद है, पूरी टीम यहाँ पे पदाधिकारी और कार्यकर्ता यहाँ मौजूद है। आप देख सकते हैं ये जो घटना हुई इस पे सख्त यहाँ पे विरोध जताया जा रहा है और यहाँ पे महिलाओं ने भी यहाँ पे बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है और इनकी एक ही मांग है कि जो बदलापुर में जो घटना हुई है उस पर सरकार ठोस कदम उठाए और दोषियों को कड़ी कार्रवाई करे। और आप अभी भी देख सकते हैं कि ये लगातार आंदोलन चालू है और यहाँ पे मुंह पे पट्टी, काली पट्टी बांधकर ये आंदोलन किया जा रहा है। जाहिर निषेध यहाँ पे जताया जा रहा है और सरकार का भी यहाँ पे जाहिर निषेध जताया जा रहा है और यहाँ पे मुख्य आंदोलन यहाँ किया जा रहा है। और भी यहाँ जो लोग आ रहे हैं वो यहाँ पे जुड़ते जा रहे हैं और उनका भी एक ही कहना है कि आखिर सरकार इस पर ठोस कदम उठाए। महिलाओं पे जो अत्याचार हो रहे हैं लगातार, उस पे जो अभी तीन नए कड़े कानून भी निकाले गए, लेकिन कहीं ना कहीं उस पर उसकी धज्जियां उड़ती नजर आ रही है। और यहाँ पे सरकार आखिर क्यों नहीं जाग रही है? सरकार जो बड़ी बड़ी घटनाएं हो रही है उस पर उनका ध्यान क्यों नहीं जा रहा है? सरकार का सख्त यहाँ पे रोष जताया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से शांतिपूर्वक यहाँ पे ये आंदोलन किया जा रहा है। ना ही यहाँ पे कोई नारेबाजी हो रही है, ना ही यहाँ पे आ, कोई भाषणबाजी यहाँ पे की जा रही है और ना ही यहाँ पे आ, इनका आ, जो है यहाँ पे बातचीत हो रही है। हम शांतिपूर्वक ढंग से सरकार को जगाने की कोशिश कर रहे हैं और जो घटना हुई है उस पे हम पूरे जो महाविकास आघाड़ी है और यहाँ पे जितने भी पदाधिकारी और कार्यकर्ता मौजूद है उसका निषेध कर रहे हैं।
दिन ब दिन महिला के ऊपर अत्याचार में घटना में बढ़ोतरी हो रही है। महाराष्ट्र का क्राइम रेट बढ़ते जा रहा है। पिछले सात महीने का क्राइम रेट सत्तावन परसेंट बढ़ चुका है। साढ़े इक्कीस सौ इक्कीस सौ इकतालीस महिला के ऊपर पिछले जनवरी से अगस्त तक अत्याचार हुआ है। रोज नई घटना महाराष्ट्र में घटती जा रही है। कभी नासिक में होती है तो कभी पुणे में होती है, कभी अकोला में होती है, नागपुर में होती है, नागभीड़ में होती है, जलगांव में होती है। पिछले आठ दिन में दस घटनाएं हुई। क्या कर रही सरकार? सरकार क्या सोई है? सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि ये सब रोकने के लिए? क्योंकि कानून व्यवस्था स्टेट के अंदर रही नहीं है। बदलापुर के घटना को तो पूरा दबाने का काम किया गया, क्योंकि वो आर एस एस और बी जे पी की संस्था थी, इसीलिए इस तरफ उन दोनों बच्चियों के ऊपर जो अत्याचार हुआ तो उसको उसमें कार्रवाई करने में और प्रकरण दबाने में समय बिताया गया। ये हम नहीं कहते, कोर्ट का भी उसमें निर्देश है, कोर्ट ने भी अपना मत वहाँ प्रदर्शित किया है। सवाल यही आता है कि कानून की कानून सुव्यवस्था की धज्जियां उड़ चुकी है। महाराष्ट्र की पूरी संस्कृति को मिटाने का काम ये नालायक सरकार ने शुरू किया है। इसीलिए हम लोग ये सरकार का निषेध करके और ये घटना की घटना की पुनरावृत्ति न हो, ऐसी घटनाएं नहीं घटे, इसके तरफ सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए और सरकार की कृति का निषेध करने के लिए आज हम काली पट्टी बांधकर सरकार का निषेध कर रहे हैं। जनता इनको खड्डे में डालेगी, ऊपर से मट्टी डालेगी, जनता तैयार बैठी है, इसीलिए डर के मारे इलेक्शन को आगे बढ़ा रहे। ये सरकार जनता के लिए काम नहीं कर रही, पैसा कमाने के लिए और तिजोरी लूटने के लिए काम कर रही है। ये डकैतों की, चोरों की और लुटारों की सरकार है। बीस परसेंट से लेकर तो चालीस परसेंट कमीशन खा रही है लोग। पंद्रह साल में जितने टेंडर नहीं हुए उतने टेंडर दो साल के अंदर में निकाला है और जो आवश्यक नहीं है वो भी टेंडर निकाला है। स्टेट के अंदर में अभी लाइबिलिटी दो लाख चालीस चौदह हजार करोड़ की बढ़ा दी है, राज्य को कर्जा में डुबा दिया है और जो जरूरत नहीं ऐसे टेंडर निकालकर वो गुजरात को दिए जा रहे हैं। सत्तर प्रतिशत टेंडर आज तक गुजरात की गुजरात के कॉन्ट्रैक्टर को दिए हैं। उद्योग तो यहाँ से जा रहे पर वहाँ के कॉन्ट्रैक्टर यहाँ पे आ रहे, वहाँ का ड्रग्स महाराष्ट्र में आ रहे और ये लोगों ने तीनों ने मिलकर महाराष्ट्र को गुजरात की गुलामी करने पे खड़े हुए। ये दिल्ली के तलवे चाटते हुए महाराष्ट्र की पूरी स्वाभिमान को बेचने का काम इन्होंने किया है। सत्ताईस बिजनेस बड़े बड़े इंडस्ट्री गुजरात में गए हैं। ये क्या बताएंगे, ये लूटने वाली सरकार है, इसीलिए इनका ध्यान कानून सुव्यवस्था पर नहीं है। ये केवल तिजोरी लूट रहे हैं, दबा के खा रहे हैं, चोरों का धंधा जोर से चल रहा है। ये सरकार नाम की कोई चीज महाराष्ट्र में नहीं है। तो ऐसे स्थिति में ये सरकार का ध्यान आकर्षण करना और सरकार को ये सब घटनाएं जो बढ़ती जा रही है महिला के ऊपर अत्याचार की, इसके ऊपर इसका निषेध करना और ताकि दोबारा ऐसी घटना नहीं घटे, इसके लिए अभी आने वाले दिन में इनको उनकी जगह जनता दिखाएगी, ये हमें पूरा विश्वास है। भला उनको दुख है इसीलिए घटना का निषेध कर रहे हैं कि उनके आर एस एस और बी जे पी के संस्था के ऊपर कार्रवाई होने जा रही, वो बलात्कारियों को साथ देना चाहते हैं क्या ये आंदोलन करके? वो हम लोग कार्रवाई करने की मांग को लेकर है और वो वो आरोपियों को बचाने को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। दोनों में यह अंतर है ना। उनकी मंशा क्या है, हम क्या बोल रहे हैं? हम ये बोल रहे हैं कि आरोपी पर सख्त कार्रवाई हो, उनको फांसी हो जाए और सरकार इसमें नाकामयाब है, तो उनका आंदोलन किस लिए है? वो बोलते हैं कि ये पॉलिटिकल मोटिवेटेड है। और पश्चिम बंगाल में जो हुआ वो जो आंदोलन किया वो भाजपा ने झंडे लगाकर, वो क्या था? वो नहीं था। इसके पहले उन्होंने ऐसे घटनाओं को लेकर आंदोलन किया। ये तो दो मुंह वाले सांप के बच्चे हैं, इनकी मंशा यही दिखती है, एक मुंह से अलग बात करो, दूसरे मुंह से अलग बात करो। तो वो बलात्कारियों को बचाने के लिए आंदोलन कर रहे हैं, हम बलात्कारियों को फांसी देने के लिए आंदोलन कर रहे हैं, ये दोनों में अंतर है। नहीं देखिए, दो सदस्यीय रिपोर्ट आया है, उसमें काफी सीरियस उन्होंने अपने अहवाल में दिया है। हम लोग अगर आठ दिन के अंदर में भीतर में कार्रवाई नहीं होगी तो बदलापुर में जाकर ये संस्था चालक के ऊपर कार्रवाई नहीं होगी या शिक्षक के ऊपर नहीं होगी, जो जो जिम्मेदार है उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होगी तो हम ठिया आंदोलन वहाँ बदलापुर में शुरू करेंगे और सरकार को कार्रवाई करने के लिए मजबूर करेंगे। मैं वो पाटिल मैडम को बताना चाहता हूँ कि दो साल लाडली बहना की याद क्यों नहीं आए? पार्लियामेंट में तुमको ओट की कड़की लगी तब बहन लाड़की तुमको याद आने लगी। तुम क्या सत्ता में इतने मशगूल थे क्या? महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रही तो महिला करके तुम्हारा क्या रोल है? तुम क्या सत्ताधारी पार्टी के होने के नाते महिलाओं के अत्याचार के तरफ तुम क्या ध्यान नहीं दोगी और ऐसे बातें करोगी? और सवाल रहा लाडली बहन को कुछ देने का, मध्य प्रदेश में दिया ना उनकी सरकार ने, तीन महीने से उनको पैसे नहीं मिल रहे। ये कौन सी लाडली बहन है? चुनाव के इस सामने वोट पाने के लिए आप जो धंधा उठाया है और दूसरी तरफ महंगाई बढ़ाकर महिलाओं के जी एस टी लगाकर महिलाओं से लूट रहे हो, आप महिलाओं से पैसे निकाल रहे हो। एक साड़ी पे अठारह टक्के जी एस टी लगाए, हजार रुपए की साड़ी लिया तो एक सौ अस्सी रुपए ले जाते, चौपन रुपए तेल खाने का तेल था, आज एक सौ सवा सौ रुपया हो गया। पेट्रोल पैंसठ रुपए में मिलता था, एक सौ दस रुपये हो गया। आज जो हर चीज को बढ़ाया गया है, पचपन रुपए किलो की दाल आज दो सौ रुपए किलो हो गई। तो ये महंगाई इनको दिखती नहीं क्या? इनके आंख फूटे हैं क्या? ये अंधे बन के बैठे हैं क्या कि महिलाओं के जब जेब से, आम आदमी के जेब से, गरीब और मिडिल क्लास की जेब से महीने के दस हजार रुपए तुम चूस रहे हो। दूध के ऊपर जी एस टी लगाकर, बच्चों के पेंसिल के ऊपर जी एस टी लगाकर, किताबें के ऊपर जी एस टी लगाकर, ये लूटने का काम लुटारू कर रहे हैं। और बातें नाक आप लोग बड़ी ऊंची मान कर कर इसके तरफ लाडली बहना का पीठ थपथपा रहे हो। डेढ़ हजार में क्या होने वाला है? महिला की सुरक्षा महत्व की है या डेढ़ हजार रुपये इंपॉर्टेंट है? आज सब जनता और सब मेरे बहनें मांग कर रही है कि आप डेढ़ हजार से ज्यादा हमारी सुरक्षा पे ध्यान दो, तो उनकी थोड़ी भी भारतीय जनता पक्ष को शर्म आनी चाहिए।
इस बात की गवाही दो कि नहीं पाई है इंसान ने इंसान से हम अब तक कि इंसान से इंसान सुरक्षित नहीं है। और जिस तरह से महाराष्ट्र में बदलापुर में एक मासूम कली को, मासूम बच्ची के साथ जिस तरह से जघन्य अपराध बलात्कार की घटना हुई, उसके विरोध में महाराष्ट्र कांग्रेस के विजय वडेट्टीवार जो विरोधी पक्ष नेता है और राज विकास ठाकरे जी जो नागपुर जिला अध्यक्ष हैं कांग्रेस के, उनके नेतृत्व में यहाँ पर एक मूक धरना प्रदर्शन रखा गया, जिसमें सरकार जो कि यहाँ की सरकार निकम्मी सरकार है, अपराधियों को जब आप जब अपराधी बलात्कारी को जब आप ये व्यवस्था करते हैं कि जब अपराधी और बलात्कारी छूटते हैं तो आप खुशियाँ मनाते हैं, मिठाई बांटते हैं और उन्हें परोल पे छोड़ते हैं, तो अपराधियों का जो बलात्कारी है उनका जो हिम्मत है और बढ़ जाती है और जो अपराधी है उनको गिरफ्तार करने में जो है सरकार नाकाम रहती है, जल्दी उन्हें गिरफ्तार नहीं कर पाती और जो उसके विरोध में प्रदर्शन करते हैं उन्हें गिरफ्तार करके दस दिनों तक भी जो उन्हें बेल नहीं दी जाती है। तो ऐसे जो अपराध हैं, जो महिलाओं को लेकर जो बातें करती हैं सरकार, महिला पढ़ाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और जो भी हम महिलाओं को ऊपर लाने के लिए जो स्कीमें चलाते हैं महिलाओं को पढ़ाने को, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ जो है महिला की सम्मान है, उनकी सुरक्षा है, और ये सरकार इसमें बुरी तरह से फेल है, जिसका हम जो है विरोध करते हैं। उसके लिए जो है हम ये कहते हैं कि अपराधियों के खिलाफ में जो है सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, कड़े कानून बनना चाहिए और समाज में जो चीज़ अश्लीलता फैला रही है, चाहे वो मीडिया के माध्यम से सोशल मीडिया हो, चाहे फिल्में हो, जो अश्लीलता फैला रही है उस पर भी जो है रोक लगनी चाहिए।
कैमरा पर्सन अविनाश तोतड़े जी के साथ सुरेंद्र सिंह नागी, mahanews seven, नागपुर।
क्या आपके हार्ट में ब्लॉकेजेस हैं पर बाईपास सर्जरी से डर लग रहा है? Don't worry, Mugdha E E C P and heart care centre लेकर आए हैं आपके लिए U S F D A approved E E C P treatment, जिससे अस्सी से नब्बे प्रतिशत हार्ट ब्लॉकेजेस को क्लियर किया जाता है और बाईपास एवं एंजियोप्लास्टी जैसी सर्जरी को टाला जा सकता है।
अधिक जानकारी के लिए आज ही विजिट करें Mugdha E E C P and Heart Care Centre, Utkarsh Umang apartment, near Mount Carmel School, Ajni Square, Nagpur.